सो गाइज आज हमारे सामने खड़ी है सात लाख निन्यानवे हज़ार की Suv Coupe डिज़ाइन वाली सिट्रोइन की Basalt का सबसे बेस वेरिएंट, जो कि आप इसका रेड कलर के साथ देख पाओगे। और इसे आप बेस वेरिएंट ना ही मानो तो आपके लिए बेटर है, क्योंकि इस गाड़ी में कंपनी की तरफ से सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ के आपको एसेसरीज़ को भी लगाया गया है। टोटल आपको सोलह अलग अलग प्रकार के आपको एसेसरीज देखने को मिलेंगे। और अगर आप इस गाड़ी को टाटा curvv से कंपेयर करोगे तो ये जो गाड़ी है डायमेंशन के हिसाब से टाटा curvv को बहुत ही ज़्यादा पीछे छोड़ देती है, और साथ साथ जो कीमत है उसके हिसाब से भी ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा आगे निकल जाती है टाटा curvv से। तो अगर आप एक Suv Coupe डिज़ाइन वाली एसयूवी लेना चाहते हैं तो इससे अच्छा ऑप्शन आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी का डिटेल्ड वॉक रिव्यू देने वाला हूँ, क्या कुछ प्राइस पड़ जाता है, इंटीरियर कितने अच्छे दिए गए और साथ साथ जो इंटीरियर में स्पेस है वो आपको कितना अच्छा देखने को मिलेगा, और जो जो एसेसरीज लगाया गया है वो भी मैं आपको इस वीडियो में हर एक कुछ अच्छे से बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले इस गाड़ी का आप डिज़ाइन देख पाओगे, जो कि अदर जो सिट्रोइन के जितने भी गाड़ी आते हैं उसी के जैसा आपको कुछ सिमिलर देखने को मिलेगा। बीचों बीच देखो तो आपको यहाँ पे सिट्रोइन का लोगो देखने को मिल जाएगा, ग्लॉसी ब्लैक कलर, और इसके चारों ओर आपको यहाँ पे क्रोम के यूज देखने को मिलेंगे। इधर भी देखो यहाँ पे भी आपको क्रोम के लाइनिंग देखने को मिल जाते हैं। नीचे वाला आप यहाँ पे ग्रिल देख सकते हो, जो कि आपको स्क्वायर शेप में दिया गया है। ये जो तीन मिलता है जो कि आपको टोटली मैट ब्लैक कलर में दिया गया है, और आप यहाँ पे इसका कवर देख सकते हो साइड से, ये आपका टोटली एसेसरीज का पार्ट है, क्रोम, और आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक कलर के यूज मिलेंगे। और नीचे वाला ये जो आप ग्रिल देखोगे ये भी आपको टोटली कुछ ऊपर की तरह ही आपको सिमिलर ही देखने को मिलेगा। गाड़ी को टो करने के लिए आपको यहाँ पे जगह मिल जाता है। हेडलाइट सेक्शन की ओर आओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जहाँ की आपको पायलट लैम्प भी देखने को मिलेंगे, साथ साथ आपको यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है। नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर में आपको फुली हेलोजन बल्ब के साथ आपको लाइट देखने को मिलेंगे, और यहाँ पे भी आपको स्मोकी इफेक्ट दिया गया है। और नीचे में ये जो आपको फॉग लैंप लगाया गया है जो कि आपका टोटली एसेसरीज का पार्ट है, ये भी आपको टोटली हेलोजन बल्ब के साथ ही देखने को मिलेंगे। साइड प्रोफाइल की ओर आओगे तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो, Base Model में आपको कोई भी गाड़ी में एलॉय व्हील नहीं मिलता है, और आपको मैंने पहले ही बताया कि इस गाड़ी में आपको एसेसरीज लगाया गया है तो इसमें आपको 16 इंचेस के साथ आपको यहाँ पे एलॉय व्हील देखने को मिल जाएगा। डायमंड कट के साथ दिया गया है। बीचों बीच आप यहाँ पे देखोगे जहाँ की आपको सिट्रोइन का लोगो भी देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में तो आपको डिस्क मिलता है और रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे। टायर का जो साइज है जो कि आपको दो सौ पाँच साठ आर सिक्सटीन के आपको यहाँ पे साइज देखने को मिलेंगे। ओ आर बी एम का सेक्शन देख सकते हो, यहाँ पे आपको कोई भी इंडिकेटर नहीं दिया गया और ऊपर में ये जो आप कवर देख सकते हो ये भी आपका टोटली एसेसरीज का पार्ट है। आप यहाँ पे देखो डोर हैंडल जो कि आपको ऑल डिजाइन में देखने को मिलेगा और आपको यहाँ पे की के स्लॉट देखने को मिलेंगे। नीचे में ये आप क्लाइडिंग देख सकते हो जो कि आपको हल्के से क्रोम के साथ दिया गया है, ये भी आपका टोटली एसेसरीज का पार्ट है। बट नीचे में ए पार्ट देखोगे जो कि आपको पहले से ही देखने को मिल जाता है।
बीचों बीच आप यहाँ पे देखोगे जो कि आपको B pillar totally black colour में दिया गया है और यहाँ से इसका आप साइड प्रोफाइल देखोगे जो आपको Suv Coupe डिज़ाइन है जो कि आपको यहाँ से नजर आ रहा होगा। यहाँ से आगे जाके हल्का सा स्लोपी हो जाता है, जिससे जो साइड का व्यू है वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। और गाइस गाड़ी के आप टोटली रियर प्रोफाइल की ओर आओगे तो सबसे ऊपर देख सकते हो जहाँ की आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिलेंगे, वाशर, वाइपर और डिफॉगर कुछ भी आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा। ये आप देखो इसी में माउंटेड आपको यहाँ पे स्पॉइलर देखने को मिल जाता है। बीचों बीच आपको सिट्रोइन का लोगो मिल जाएगा और यहाँ पे आपको क्रोम के साथ सिट्रोइन को भी मेंशन किया गया है। इधर आपको Basalt का बैजिंग मिलता है और पीछे में आपको यहाँ पे दो पार्किंग सेंसर भी देखने को मिलेंगे। और जो अगला एसेसरीज पार्ट है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे रियर कैमरा भी लगाया गया है। टेल लाइट सेक्शन की ओर आओगे तो यहाँ पे देख सकते हो वही टॉप मॉडल वाले ही देखने को मिलेंगे। ऑलवेज वन मोड डिस्प्ले में ये जल जाएगा, इंडिकेटर दिया गया, रिवर्स लैंप आपको यहाँ पे ही देखने को मिलेगा और साथ साथ आपको यहाँ पे स्टॉप लैंप भी दिए गए हैं। बूट स्पेस को मैं चेकआउट कराऊंगा तो यहाँ से आप 100% शॉक होने वाले हो, क्योंकि इसका जो बूट स्पेस मिलता है सेगमेंट में बहुत ही ज़्यादा मिलता है। 470 लीटर के इसमें आपको बूट स्पेस दिए गए हैं। आप कितना ही लगेज रख दो आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। और जो सीट है जो कि आप 60-40 में स्प्लिट तो नहीं कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको बूट स्पेस ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलेगा। इसी के जस्ट नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील रखने के लिए तो जगह मिल जाता है, बट कंपनी की तरफ से आपको यहाँ पे पंक्चर किट पहले से ही देखने को मिल जाएगा। और गाइज अभी आप देखोगे जो कि मैं इसके पीछे वाले सीट पे आ चुका हूँ और 100% मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ कि जो टाटा कर्व आती है उससे जो आपको यहाँ पे स्पेस मिलता है वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका जो डायमेंशन है वो आपको बहुत ही ज़्यादा रखे गए हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे लेग रूम देख लो, बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलेगा। थाई सपोर्ट देख लो, ये भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा रखा गया। नी रूम देख लो, ये भी आपको अच्छा मिलता है। और साथ साथ जो Suv Coupe डिज़ाइन में जो सबसे ज़्यादा मेजर इशू आता है जो कि हेडरूम का, बट आप यहाँ पे देखो हेडरूम, मेरा हाइट है जो कि आपको 5.6 इंचेज है, मैं यहाँ पे आराम से बैठ चुका हूँ। मेरे हाइट से अगर आपका हाइट ज़्यादा भी है तो भी आपको यहाँ पे बैठने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। सीट भी आपको यहाँ पे फ्लैट दिए गए हैं, तीन आदमी आराम से बैठ सकते हो। कोई भी आपको लेदर के यूज़ नहीं मिलेंगे, बट आपको यहाँ पे डुअल टेक्सचर का यूज़ किया गया है। तीन सीट बेल्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। पीछे में आपको जो हेडरेस्ट दिया गया है जो कि आपको टोटली फिक्स मिलता है, बीच में आपको कोई भी आर्मरेस्ट नहीं दिए गए। और इधर आप देखो जो आपको विंडो ग्लास है उसे खोलने के लिए आपको यहाँ पे पुराना डिज़ाइन वाला आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इनसाइड डोर हैंडल भी जो दिया गया है आपको टोटली मैट ब्लैक कलर में देखने को मिलेंगे। इधर आओगे तो आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाता है, बट पीछे में आपको कोई भी एसी वेंट नहीं देखने को मिलेगा। गाइस ड्राइवर सीट पे चलूँ तो सबसे पहले आप इसका डोर ट्रिम देख सकते हो, टोटली ब्लैक कलर के साथ देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको हल्के से ग्रे कलर के यूज़ मिलेंगे, बॉटल होल्डर दिया गया है और जो पावर विंडो का कंट्रोल है जो कि आपको ड्राइवर साइड और को ड्राइवर साइड का आपको यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे देखो इनसाइड डोर हैंडल आपको मैट ब्लैक कलर में मिलेंगे, कहीं भी आपको सॉफ्ट टच नहीं मिलता है। और यहाँ पे देखो जहाँ की आपको अस्का प्लेट भी लगाया गया है, जहाँ की आपको सिट्रोइन को मेंशन किया गया है। सीट की ओर आओगे तो वही आपको फैब्रिक में सीट देखने को मिलेगा। इसमें आपको रिक्लाइन करने के लिए दिया गया है, बट आपको हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलता है। आगे पीछे आप यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे देखो फ्यूल कैप को खोलने के लिए और आपको हुड को खोलने के लिए आपको यहाँ पे जगह मिल जाएगा।
इधर आप देखो जहाँ की आपको स्विच बैंक दिया गया, जहाँ की आपको दो स्विच लगाया गया है, एक तो आपको डोर को लॉक करने के लिए और जो दूसरा स्विच मिलता है जो कि आपको फॉग लैम्प को ऑन ऑफ करने के लिए। नीचे देखो हेडलाइट के लेवलर दिए गए और की का आपको स्लॉट यहाँ पे मिल जाएगा। की आप यहाँ पे देख लो जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा बेसिक सा की मिलता है। अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पे वेब डिजाइन के की देखने को मिलेंगे। और गाइज अभी आप देखोगे जो कि सबसे Base Model जो Citroen Basalt आता है उसके मैं इंटीरियर पे आ चुका हूँ। सबसे पहले आप इसका स्टीयरिंग देखो, टोटली ब्लैक कलर में मिलेंगे। बीचों बीच आपको सिट्रोइन का लोगो और इस गाड़ी में आपको छह एयरबैग स्टैंडर्ड देखने को मिलेगा। सेफ्टी फीचर्स आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। बीचों बीच आपको यहाँ पे हॉर्न का बटन मिल जाता है। साथ साथ इस गाड़ी में आपको मैंने बताया कि 16 अलग अलग प्रकार के आपको एसेसरीज लगाए गए हैं, जो कि सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि इसमें आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम लगाया गया है, जो कि आपको Android and auto CarPlay totally आपको वायरलेस सपोर्ट करने वाली है। यहाँ पे आपको यूट्यूब भी चला सकते हो, हॉटस्टार जो भी चलाना आपको हर एक कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। टोटली आपको कंपनी की तरफ से ही देखने को मिलता है। यहाँ पे देखो एसी वेंट दिया गया है, नीचे में आपको यहाँ पे मैनुअल में एसी देखने को मिल जाएगा। हज़ार लाइट के बटन दिए गए, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है। आपको यहाँ पे यूएसबी पोर्ट लगाने के लिए जगह मिल जाएगा। इस जगह पे भी आपको स्पेस मिलता है, नीचे भी आपको यहाँ पे स्पेस दिया गया है, यहाँ पे भी आपको स्पेस दिया गया है। मतलब कि स्पेस के मामले में आपको कहीं से भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। ये आपका गियर नॉब दिया गया, पाँच गियर का मैनुअल ट्रांसमिशन, रिवर्स गियर आपका यहीं से लग जाएगा। एक बार मैं आपको कैमरा को चेकआउट कराऊँ तो ये आप यहाँ पे देख लो, कैमरा उतना अच्छा नहीं मिलता है बट आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो, कॉन्ट्रास्ट जो है, सेचुरेशन जो है वो आप अपने हिसाब से सेट कर पाओगे। मतलब कि आपको पार्किंग करने में अच्छा होने वाला है। साथ साथ आपको यहाँ पे प्रॉपर गाइडलाइन के साथ दिया गया है, तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे भी नीचे बहुत ही ज़्यादा स्पेस मिल जाता है। हैंड ब्रेक जो दिया गया जो कि आपको टोटली मैनुअल ही देखने को मिलेंगे। सीट बेल्ट के लिए आपको यहाँ पे जगह मिल जाएगा। ग्लव बॉक्स की ओर आओगे तो इसके अंदर भी आपको डिसेंट सा स्पेस दिया गया है। यहाँ पे आपको कोई भी लाइट तो नहीं मिलते हैं बट स्पेस आपको ठीक मिलेगा। इस जगह देख लो, यहाँ पे भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा स्पेस मिल जाएगा। इधर आपको ग्रे कलर के यूज़ दिए गए और कुछ कुछ आपको यहाँ पे डॉटेड भी देखने को मिलेगा। उस साइड भी देखो जो कि आपको एसी के वेंट मिल जाएंगे। को ड्राइवर साइड आओगे तो आपको यहाँ पे सिर्फ टिकट होल्डर दिया गया है। बीचों बीच आप यहाँ पे देखो हेलोजन बल्ब के आपको लाइट दिए गए हैं और जो एसेसरीज का पार्ट है जो कि आपको यहाँ पे माइक को भी लगाया गया है। जो I R V M है जिससे कि आपको हाथ से ही एडजस्ट करना पड़ेगा। इधर आप ड्राइवर साइड आओगे तो यहाँ पे भी आपको सिर्फ सनवाइजर के ही कंट्रोल देखने को मिलेंगे। और गाइज एम I D आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि आपको सेमी डिजिटल में देखने को मिल जाता है। सबसे ऊपर में आप यहाँ पे देखोगे जो कि आपको स्पीडोमीटर शो करने वाला है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी क्या है वो आपको मिल जाएगा, टेम्परेचर और आपको यहाँ पे फ्यूल गेज दिया गया है और दोनों साइड आपको काफ़ी कुछ इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको एक बटन भी दिया गया है, इस वाले बटन को जब आप दबाओगे तो आप यहाँ पे देखो जो कि आपको यहाँ पे डिस्टेंस टू एम्प्टी का फीचर्स मिल जाएगा। मतलब कि आपको टैंक में कितना ज़्यादा पेट्रोल बचा हुआ और आप कितने दूरी तक जाओगे वो आपको यहाँ पे किलोमीटर शो करने वाला है। फिर से एक बार दबाओगे तो ये देख लो इल्यूमिनेशन जो है वो आप अपने हिसाब से इसका कम ज़्यादा कर सकते हो। ये फिर से दबाओ, ये देख लो ओडोमीटर ट्रिप वन और आपको यहाँ पे ट्रिप टू शो कर रहा है और आपको एवरेज फ्यूल इकोनॉमी शो कर रहा है और यहाँ पे आपको सर्विस रिमाइंडर भी देखने को मिलेंगे।
तो इतना कुछ आपको यहाँ पे एमआईडी में फीचर्स मिलता है, बहुत ही ज़्यादा आपको बेसिक सा दिया गया है। इधर आप देखो जो कि आपको यहाँ पे हेडलाइट के कंट्रोल दिए गए और इस साइड आपको वाइपर के कंट्रोल देखने को मिलेंगे। तो गाइज मैंने इस गाड़ी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थे इसके डिटेल रूप में वो सब कुछ मैंने आपको अच्छे से बता दिया। इंटीरियर में जो जो फीचर्स दिया गया था, जो स्पेस था वहाँ पे भी मैंने आपको बैठ के अच्छे से बता दिया, जो कि आपको टाटा curvv से बहुत ही ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। अब हम लोग इसके इंजन के बारे में बात करें तो इसमें आपको 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, टर्बो इंजन के भी ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जो कि आपको 82 PS का पावर और आपको 115 न्यूटन मीटर का एक गाड़ी आपको टॉर्क देने वाली है। और जो प्राइस पड़ता है इस गाड़ी का सात लाख निन्यानवे हज़ार रुपया एक्स शोरूम प्राइस, और जो ऑन रोड प्राइस पड़ता है हमारे नियर सिटी Showroom Ranchi में, जो कि आपको नौ लाख चालीस हज़ार रुपया रखा गया है। और अगर आप इसका एसेसरीज के साथ लेते हो तो उसका जो ऑन रोड प्राइस होता है जो कि आपको दस लाख दस हज़ार रुपया हो जाता है। तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार के साथ इस गाड़ी को लेना चाहते हो। तो मैं शोरूम का जो भी डिटेल है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आपको सब शोरूम विजिट कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो और यहाँ पे आके सिट्रोइन के किसी भी प्रोडक्ट को आप चूज़ कर पाओगे। तो मैंने कहा इस गाड़ी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थे इसके डिटेल रूम में वो सब कुछ आपको अच्छे से बता दिया है। कन्फ्यूजन होता है आपको सब कमेंट करके पूछ सकते हो और साथ साथ आप मैं इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर पाओगे। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, thanks for watching.